नमस्कार, मेरा नाम Gyaneshwar है और आप देख रहे हैं Khabron Ke Piche. देखिए, Khabron Ke Piche में हमारी कोशिश होती है कि सोमवार से शनिवार रोज आपको एक कहानी सुनाए रात को ठीक 9 बजे। और Khabron Ke Piche भी एक कहानी होती है अपराध की दुनिया की कही अनकही कहानियों में से कोई एक। साथ में हम जो देश के बहादुर पुलिस पदाधिकारी रहे हैं उनकी कहानियां भी आपको सुनाते हैं। Khabron Ke Piche में भी श्रृंखला चल रही है देश के सुपर कॉप KPS Gill की, जिन्होंने पंजाब से आतंकवाद का सफाया किया। केपीएस गिल श्रृंखला की आज स्टोरी नंबर 44 है और Khabron Ke Piche का एपिसोड नंबर 403 है। इस तरीके से Khabron Ke Piche में केपीएस गिल की श्रृंखला की शुरुआत हुई एपिसोड नंबर 360 से। देखिए, आज की जो कहानी है उस कहानी को जोड़ने के लिए जो कल का एपिसोड था 402, उसका थोड़ा सा फ्लैशबैक लेना होगा। देखिए, पंजाब में आतंकवाद करीब करीब समाप्त हो गया था, शांति बहाल हो गई थी। जमीन के भीतर जो बारूद है उसका प्रकटीकरण अभी होना है और बड़ा प्रकटीकरण होना है, तो शांति दिख रही थी। और अब केपीएस गिल ने अपने को दूसरे कामों में लगा लिया था। विधि व्यवस्था, आतंक की विधि व्यवस्था की कोई बहुत बड़ी चुनौती नहीं थी। तभी जो लॉ एंड ऑर्डर की समस्याएं होती हैं, पंजाब सरकार ने एक फैसला किया था कि जो पंजाब के हालात हैं उसमें पंजाब में जो गेहूं है उसकी बाहर आवाजाही पर रोक लगाते हैं, मतलब दूसरे प्रदेशों में गेहूं अभी नहीं भेजेंगे। तभी राज्यसभा के एक सांसद थे भूपिंदर सिंह मान, उन्होंने पंजाब सरकार के फैसले का विरोध करना शुरू कर दिया था और वे सड़क जाम करने लगे थे। सड़क को ब्लॉक कर दिया था, दोनों ओर से आवाजाही बंद हो गई थी। पुलिस को इस सड़क जाम को हटाना था। भूपिंदर सिंह मान हटने को तैयार नहीं थे, इसलिए पुलिस ने उन्हें हिरासत में लिया। पुलिस थाने ले आई भूपिंदर सिंह मान को और उनके समर्थकों को। उन्हें जेल भेजने का इरादा नहीं था, लेकिन भूपिंदर सिंह मान ने राजनीति शुरू कर दी। वे 2 दिनों तक लॉकअप लॉकअप की डिमांड करते रहे। आखिरकार उन्हें एसडीएम कोर्ट ले जाने के बहाने एक एएसआई ने लंगर में जाकर छोड़ दिया था कि आप खाना पानी ग्रहण कीजिए, मैं चलता हूं। लेकिन इस बात से भूपिंदर सिंह मान गुस्सा हो गए थे। वे चूंकि सांसद थे, विशेषाधिकार प्राप्त व्यक्ति थे, इसलिए उन्होंने राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति के समक्ष अपनी शिकायत दर्ज करा दी थी। और शिकायत ये दर्ज हुई थी मूल रूप से तब एसएसपी थे पटियाला के सुरेश अरोरा, उनके खिलाफ। सुरेश अरोरा ने ही यह कहानी सुनाई है और इस कहानी से आप समझ सकते हैं कि केपीएस गिल का ऑरा कितना बड़ा था। तो कंप्लेंट दर्ज हो गई प्रिविलेज कमेटी के सामने Parliament में। नजमा हेपतुल्ला चेयरपर्सन थी।
बुलाना तो सुरेश अरोड़ा को ही था, एसएसपी पटियाला को, लेकिन सुरेश अरोड़ा ने जैसा बताया है केपीएस गिल की जेबनी के बारे में, प्रिविलेज कमेटी के जो बाकी सदस्य थे उनमें से किसी ने सलाह दे दी कि आप डीजीपी पंजाब मतलब मिस्टर केपीएस गिल को क्यों नहीं कॉल करते हैं, उन्हें सम्मन कीजिए। तो देखिए, सुरेश अरोड़ा का कहना है कि बाद में तो यह लगा कि जो प्रिविलेज कमेटी थी जिसने मुझे बुलाया था पहले, बाद में केपीएस गिल को सम्मन किया गया, इरादा कोई ऐसा नहीं था कि केपीएस गिल को अपमानित करना था। जो व्यवहार या जो सम्मान केपीएस गिल को दिया गया उससे तो यह लगता था कि जो विशेषाधिकार समिति के सदस्य हैं इंक्लूडिंग नजमा हेपतुल्ला, वह सभी केपीएस गिल से वन टू वन मिलने की ख्वाहिश रखते थे। खैर, तो केपीएस गिल के पास जब सम्मन पहुंचा तो उन्होंने कहा, ये क्या, मैं तो Parliament कभी गया ही नहीं हूं, तो क्या मुझे चलना होगा? सुरेश अरोड़ा कहते हैं, जो एसएसपी पटियाला थे और जिनके खिलाफ मुख्य रूप से आरोप था, कि केपीएस गिल ने पूछा, मतलब मेरे डीजीपी ने, क्या मुझे संसद चलने के लिए वर्दी में चलना होगा, मतलब यूनिफॉर्म में चलना होगा? तो सुरेश अरोड़ा ने कहा, यस सर, चलना तो वर्दी में ही होगा, क्योंकि ये Parliament की प्रिविलेज कमेटी है और हमें अनुशासन में रहना है। केपीएस गिल ने कहा, ठीक है, कोई बात नहीं, चलेंगे, मुझे तो आश्चर्य हो रहा है, मैं कभी वहां गया ही नहीं हूं। तो केपीएस गिल जाने को तैयार हुए और वह तारीख जिस तारीख के लिए सम्मन जारी हुई थी, सुरेश अरोड़ा और केपीएस गिल दिल्ली पहुंचे, संसद भवन गए जहां प्रिविलेज कमेटी की बैठक बुलाई गई थी, नजमा हेपतुल्ला भी थी। सुरेश अरोड़ा इस कहानी को सुनाते हैं कि संसद भवन के जिस कक्ष में यह बैठक चल रही थी, जब केपीएस गिल ने प्रवेश किया तो देखिए केपीएस गिल का ऑरा कितना बड़ा था, वे सम्मन कर बुलाए गए थे। लेकिन जब वे बैठक कक्ष में, मीटिंग हॉल में प्रवेश करते हैं तो प्रिविलेज कमेटी के जितने मेंबर्स हैं उनमें से अधिकांश खड़े हो जाते हैं, सम्मान देते हैं केपीएस गिल को। केपीएस गिल यह देखकर भाव विभोर हो जाते हैं। केपीएस गिल को समझ में आता है कि मेरे प्रति लोगों का सम्मान कितना है। तो सभी खड़े हो गए हैं और केपीएस गिल से बहुत ही, आप कह सकते हैं कि लाइटर मूड में बात शुरू होती है और लोग कहते हैं, उनकी प्रशंसा शुरू कर देते हैं कि पंजाब में आपने क्या किया, देश के लिए आपने कैसे काम किया, पंजाब में आपने शांति कैसे बहाल की। और सीरियस कोई सीरियस बातचीत शुरू होती है या मुद्दे की बातचीत शुरू होती है जिसके लिए बुलाया गया था, उसके पहले चाय नाश्ते की व्यवस्था कराई जाती है केपीएस गिल के लिए। केपीएस गिल से एक सदस्य जो विशेषाधिकार समिति के सदस्य हैं, वे किस लाइटर मूड में हैं, वह यह पूछ देते हैं कि श्रीदेवी कैसी हैं।
बॉलीवुड एक्ट्रेस श्रीदेवी की बात हो रही है। मतलब केपीएस गिल को कोई टेंशन नहीं देना चाहता है। लेकिन अब मुद्दे पर बात होती है जो भूपिंदर सिंह मान की शिकायत है कि उनके विशेषाधिकार का उल्लंघन किया गया है और पटियाला के एसएसपी और Punjab के डीजीपी केपीएस गिल इसके आरोपी हैं। तो सारी बातों को प्रिविलेज कमेटी समझ रही है, लेकिन सुनवाई चल रही है। तो केपीएस गिल को कहा जाता है कि मिस्टर गिल, ऐसा है कि देखिए आपके खिलाफ तो हम सभी कुछ करना नहीं चाहते हैं, लेकिन चूंकि इस शिकायत का निपटारा करना है, हमें फैसला करना है, माननीय सांसद भूपिंदर सिंह मान की शिकायत है, तो हमारी गुजारिश ये है कि आप अपने ऑफिसर को टोकन पनिशमेंट, कुछ भी जो आपको समझ में आए, एक सांकेतिक दंड दे दें। तो केपीएस गिल कुछ क्षणों के लिए खामोश हो जाते हैं और केपीएस गिल की भ्रकुटियां तन जाती हैं। फिर केपीएस गिल कहते हैं, जेंटलमैन, मतलब विशेषाधिकार कमेटी की बैठक में जितने लोग उपस्थित हैं उन्हें संबोधित करते हुए वे कहते हैं कि देखिए एक बात तो स्पष्ट है कि मैं इस काम के लिए जिसे आप गलत मान रहे हैं उसके लिए मैं अपने किसी ऑफिसर को किसी भी प्रकार का दंड नहीं देने जा रहा हूं। टोकन पनिशमेंट भी मंजूर नहीं है। क्यों दूंगा? हमारे जो ऑफिसर हैं उन्होंने बहुत शानदार काम किया है। विधि व्यवस्था की समस्या उत्पन्न थी, सड़क जाम था, सांसद अपना काम कर रहे थे, हमने समस्या का निपटारा शांतिपूर्ण तरीके से भेजा, हमने जेल भी नहीं भेजा उन्हें, वे तो जेल भेजने की मांग कर रहे थे, तो फिर दंड किस बात की? तो हमारे ऑफिसर ने अच्छा काम किया है, मैंने उसे अप्रिसिएट किया है। और जिस एएसआई ने, assistant sub inspector of police ने सांसद को जाकर लंगर में छोड़ दिया, उनके समर्थकों के साथ आजाद कर दिया, उसे हमने आउट ऑफ टर्म प्रमोशन दिया है सब इंस्पेक्टर के पोस्ट पर। तो जिसे हम प्रमोशन दे चुके, इसके लिए हम दंड कैसे दे सकते हैं? तो ऐसा है कि यदि आप दंड देना ही चाहते हैं विशेषाधिकार समिति के सदस्य, और मेरी बातों से आप इत्तेफाक नहीं रखते हैं, तो मैं इतना कर सकता हूं कि मैं अनकंडीशनल एपोलॉजी मांगता हूं अपनी ओर से, अपने ऑफिसर के लिए। तो जब केपीएस गिल ने कहा कि एपोलॉजी मैं मांगता हूं, माफी मैं मांगता हूं, खेद मैं व्यक्त करता हूं और बगैर किसी गलती के, तो फिर जो विशेषाधिकार समिति थी, चेयरपर्सन नजमा हेपतुल्ला और तमाम सदस्य, उन्होंने कहा ये क्या कर रहे हैं मिस्टर गिल, ऐसा कुछ भी करने की जरूरत आपको नहीं है, आपने देश की सेवा की है और यह गलती आपके किसी बंदे की है और अब आप आ गए। कहा यह गया जो सुरेश अरोड़ा ने बताया है, ओह नहीं, इसकी क्या जरूरत है गिल साहब, आप खुद आ गए हैं, आपके लड़कों की जो गलती है उसके लिए आपको आना पड़ा है, अब बात को हम यहीं खत्म करते हैं। तो देखिए केपीएस गिल का ऑरा क्या है। अब दूसरा उदाहरण सुनिए। आप केपीएस गिल की जिंदगी को, केपीएस गिल की पुलिसिंग को और केपीएस गिल की शख्सियत को समझेंगे। नरेंद्र भार्गवा एसपी लुधियाना थे तब जब केपीएस गिल वहां काम कर रहे थे, और तब पंजाब के राज्यपाल थे जनरल बीकेएन छिब्बर। जाहिर तौर पर आर्मी से आए थे, राज्यपाल नियुक्त किए गए थे, सूबे के मुख्यमंत्री बेअंत सिंह थे। और एक मामला आया जिसमें एक केस रजिस्टर्ड हुआ, और यह केस रजिस्टर्ड हुआ राज्यपाल जनरल बीकेएन छिब्बर के धी जमाई के खिलाफ। धी जमाई मतलब son in law of daughter, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। और यह मुकदमा दर्ज हुआ गैम्बलिंग का, मतलब जुआ खेलने और खिलाने का। और इस मुकदमे को खुद नरेंद्र भार्गवा देख रहे थे, एसपी लुधियाना। तो गवर्नर साहब विचलित हो गए क्योंकि उनके धी जमाई के खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया था और गिरफ्तारी की तलवार लटक रही थी। तो केपीएस गिल का औरा इतना बड़ा था कि गवर्नर साहब केपीएस गिल को फोन करने की हिम्मत नहीं कर पाए। आपने पिछली कहानियों में सुना ही होगा कि केपीएस गिल सत्य के लिए खड़े होने के वक्त गवर्नर को भी किस तरीके से जवाब देते थे, क्योंकि सच उनकी बुनियाद थी। तो गवर्नर जनरल बीकेएन छिब्बर ने केपीएस गिल को फोन नहीं किया, लेकिन जो लुधियाना के एसएसपी थे मिस्टर सहोता, उन्हें फोन किया। और जब सहोता के पास राज्यपाल का फोन किया, राज्यपाल बहुत बड़ा पद होता है, संवैधानिक पद होता है, तो जाहिर तौर पर जो एसएसपी थे बगैर केपीएस गिल से बात किए हुए राज्यपाल के पक्ष में आ गए और वे राज्यपाल के कहे मुताबिक केस को उस दिशा में मोड़ने के लिए जिसमें उनकी धी जमाई बच जाए, इसके लिए एसपी लुधियाना नरेंद्र भार्गवा पर दबाव बनाने लगे। तो यह शिकायत अब खबर के रूप में आने लगी। तो जब यह खबर फैलने लगी और नरेंद्र भार्गवा भी अपने एसएसपी के दबाव पर झुकने को तैयार नहीं थे, क्योंकि उनका मानना था कि राज्यपाल की धी जमाई के खिलाफ जो मुकदमा हो रहा है, जो हुआ है, वह बिल्कुल सत्य आधारित है और इसके पर्याप्त साक्ष्य हैं, तो हम एसएसपी के कहने पर केस क्यों ड्रॉप कर देंगे। तो जब बात बहुत आगे बढ़ गई तो इस बात की भनक और एसपी बनाम एसएसपी की खबर केपीएस गिल तक पहुंची। केपीएस गिल ने दोनों को चंडीगढ़ तलब किया। ध्यान रखिए, दोनों तलब किए गए, एक ही समय में तलब किए गए।
लेकिन जब दोनों पहुंचते हैं डीजीपी के पास, मतलब डीजीपी ऑफिस में, तो पहले एसपी नरेंद्र भार्गवा को बुलाया जाता है, जो मामले की जांच कर रहे हैं और यह बता रहे हैं कि धी जबाई के खिलाफ, राज्यपाल के धी जबाई के खिलाफ मामला बनता है। तो केपीएस गिल ने पूरी बातें सुनी नरेंद्र भार्गवा से। नरेंद्र भार्गवा ने ही बताया है केपीएस गिल की जिंदगी की चर्चा करते हुए। केपीएस गिल ने क्या पूछा? केपीएस गिल ने पूछा केस क्या है और केस के एविडेंस क्या है, किस आधार पर इस मुकदमे को दायर किए हो और धी जमाई के खिलाफ साक्ष्य क्या है, आगे हम कहां तक जा सकते हैं। और फिर जब उन्होंने केस और एविडेंस को समझ लिया तब उन्होंने कहा कि एसएसपी मिस्टर सहोता आपको क्या कह रहे हैं। तो उन्होंने वह बात भी बता दी कि एसएसपी मिस्टर सहोता क्या कह रहे हैं। जाहिर तौर पर वे राज्यपाल के दबाव में हैं, जनरल बीकेएन छिब्बर के दबाव में हैं। तो इसके बाद उन्होंने नरेंद्र भार्गवा को कहा कि अब आप मेरे कक्ष से बाहर जाइए, बाहर वेटिंग रूम में प्रतीक्षा कीजिए, मैं अब सीनियर एसपी मिस्टर सहोता को बुलाता हूं। सहोता को अब बुलाया मिस्टर KPS Gill ने अपने कक्ष में। उन्होंने पूछा, हमने केस को देखा, केस में जो साक्ष्य मौजूद है उसे देखा, अब आप ये बताइए कि जो राज्यपाल कह रहे हैं कि उनका धी जबाई निर्दोष है, तो आप इसे किस आधार पर मान रहे हैं कि वह निर्दोष है? तो एसएसपी मिस्टर सहोता यह बता नहीं पाए कि निर्दोष होने का कारण क्या है, क्यों नहीं राज्यपाल के धी जबाई के खिलाफ मुकदमा चलाया जाए। वे निरुत्तर थे। इसके बाद KPS Gill एसएसपी मिस्टर सहोता पर भड़क जाते हैं, कहते हैं यह आपकी कार्यशैली ठीक नहीं है और मुझे ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती है। आरोप किसी के भी खिलाफ हो, चाहे डीजीपी हो, चाहे गवर्नर हो, चाहे सीएम हो। आपने देखा ही कि जब सीएम मतलब मुख्यमंत्री बेअंत सिंह के ग्रैंडसन पर आरोप लगा कि उसने एक विदेशी महिला, फ्रेंच महिला का अपहरण किया, उसके साथ मोलेस्टिंग की, तो हमने उसे भी नहीं बख्शा था, उसे गिरफ्तार कर जेल भेजा था, अनुसंधान कंप्लीट किया था और चार्जशीट भी दायर की थी। तो फिर ये गवर्नर साहब के जो धी जमाई हैं, जो गैम्बलिंग कर रहे हैं, करा रहे हैं, उन्हें हम कैसे बख्श देंगे? केपीएस गिल ने इस बात के लिए भी एसएसपी को डांट लगाई कि जब आपके एसपी नरेंद्र भार्गवा ठीक काम कर रहे हैं तो आप उन्हें परेशान क्यों कर रहे हैं? आपका काम तो अपने एसपी को प्रोटेक्ट करने का था, तो जाइए, यह केस चलेगा और इस केस में एक्शन लिया जाएगा। आप जो हैं एसपी नरेंद्र भार्गवा के साथ खड़े होंगे। देखिए, एसपी नरेंद्र भार्गवा कहते हैं, यह घटना मेरे सामने की नहीं है, लेकिन मुझे बाद में मालूम हुआ कि हम दोनों के बाहर आने के बाद केपीएस गिल ने सीधे गवर्नर को फोन किया, मतलब जनरल बीकेएन छिब्बर को, और कहा, ऐसा है गवर्नर साहब, आपके धी जमाई के खिलाफ मुकदमे में पर्याप्त साक्ष्य है, आप अनावश्यक रूप से हमारे पुलिस ऑफिसर को, हमारे एसएसपी को, एसपी को, उन पर दबाव बनाने का काम ना करें, यह तत्काल आप बंद कर दीजिए और जो एविडेंस है उसके आधार पर इस मुकदमे को हम ड्रॉप नहीं करने जा रहे हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि आखिरकार इस मुकदमे में गवर्नर साहब की धी जमाई की गिरफ्तारी हुई। गिरफ्तारी हुई, सोच लीजिए, केपीएस गिल का कार्यकाल वैसा जिसमें मुख्यमंत्री के ग्रैंडसन भी गिरफ्तार किए जाते हैं और राज्यपाल की धी जमाई के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होता है और उन पर भी एक्शन लिया जाता है। इतना ही नहीं, जो इंस्पेक्टर थे सतीश मल्होत्रा, जो इस कांड के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर थे और जिन्होंने, मतलब सतीश मल्होत्रा ने गवर्नर साहब के धी जवाई को गिरफ्तार करने का साहस दिखाया था, केपीएस गिल उन्हें एप्रिसिएशन लेटर भेजते हैं कि तुमने बहादुरी का काम किया है, तुम्हारी काम प्रशंसा का है, तुम न्याय पथ पर हो, तुम सत्य की राह पर हो, इसलिए डरो नहीं, खड़े रहो, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। तो केपीएस गिल इस तरीके से अपने अफसरों के भीतर जोश भरते थे, ऊर्जा भरते थे। देखिए, यह तो आप समझ ही रहे हैं कि जब हम कहानी सुना रहे हैं, जिस कार्यकाल की बात कर रहे हैं, Punjab के मुख्यमंत्री बेअंत सिंह हैं, कांग्रेसी हैं, और उन्होंने आतंकवाद का सफाया करने में केपीएस गिल का बहुत ही साथ दिया है। और बेअंत सिंह के सबसे बड़े राजनैतिक दुश्मन तब प्रकाश सिंह बादल थे, जो बाद में मुख्यमंत्री भी बने। जब प्रकाश सिंह बादल मुख्यमंत्री बने थे पहली बार, तब वे देश के सबसे युवा मुख्यमंत्री थे। तो प्रकाश सिंह बादल बेअंत सिंह के राजनैतिक दुश्मन, लेकिन आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि केपीएस गिल जब चंडीगढ़ में अपने पिता के घर पर होते तो सबसे ज्यादा उठक बैठक या यूं कह सकते हैं लंच और डिनर प्रकाश सिंह बादल के साथ ही किया करते थे। अब इसकी वजह यह थी कि चंडीगढ़ के सेक्टर 9 में जहां केपीएस गिल के पिता का मकान था, ठीक वहीं प्रकाश सिंह बादल का भी मकान था, मतलब दोनों पड़ोसी थे और इस कारण आना जाना बना रहता था। केपीएस गिल जब आते थे तो प्रकाश सिंह बादल भी वहां मिल जाते थे। फिर पंजाब की स्थिति पर, हालात पर चर्चा होती थी, साथ में भोजन होता था। तो प्रकाश सिंह बादल से कभी मिलने में केपीएस गिल को हिचक नहीं हुई। और प्रकाश सिंह बादल के बारे में केपीएस गिल ने यह माना कि देखिए, कुछ मुद्दों पर मेरी असहमति हो सकती थी, लेकिन यह सच था कि वो एक पॉपुलर लीडर थे। तो देखिए, अब प्रकाश सिंह बादल के बारे में मुख्यमंत्री बेअंत सिंह ने एक बार क्या कहा। मुख्यमंत्री बेअंत सिंह ने कहा, उन्हें तो राजनीति करनी थी, आगे चुनाव में प्रकाश सिंह बादल की चुनौतियां भी दिख रही थी, तो प्रकाश सिंह बादल को भी तमाम सुरक्षा प्रदान की गई थी। बेअंत सिंह ने, मुख्यमंत्री ने केपीएस गिल के पास एक नोट भेजा कि प्रकाश सिंह बादल को इतनी सुरक्षा की जरूरत नहीं है, उनकी सुरक्षा कम कर दी जाए। केपीएस गिल के पास जब यह नोट आया तो केपीएस गिल ने सोचा क्या करें, मुख्यमंत्री की इच्छा कुछ और है, लेकिन सच्चाई कुछ और है, हकीकत कुछ और है। बेअंत सिंह ने यह नोट क्यों भेजा, हम इस बात को भी समझते हैं। उन्हें राजनीति करनी है, उन्हें आगे आने वाला चुनाव दिख रहा है, प्रकाश सिंह बादल की अहमियत दिख रही है। लेकिन सब कुछ समझने के बाद केपीएस गिल ने फैसला किया और मुख्यमंत्री बेअंत सिंह को बता दिया, प्रकाश सिंह बादल की सुरक्षा कम नहीं की जा सकती है। प्रकाश सिंह बादल पंजाब के एक पॉपुलर लीडर हैं और उनकी जान को खतरा है, तो हम उनकी सुरक्षा कम नहीं कर सकते, इसलिए आपका जो निर्देश है वह मान्य नहीं है। केपीएस गिल कहते हैं, जब मैंने यह नोट वापस भेजा तो बेअंत सिंह ने क्या सोचा होगा मुझे नहीं पता, लेकिन यह सच है कि जब हमारी मुलाकात हुई तो हमने कहा बेअंत सिंह को, मुख्यमंत्री को, कि आप राजनीति को राजनीति की तरह देखते हैं और मैं पुलिसिंग को पुलिस ऑफिसर के रूप में देखता हूं, मैं अपने काम से भटक नहीं सकता। तो देखिए, केपीएस गिल अब भी पंजाब के डीजीपी हैं और जो बार बार हम कह रहे हैं कि जमीन के भीतर एक बारूद है जिसे फटना है और जिसके कारण पंजाब को बहुत बड़ा नुकसान होना है, तो आगे वो कहानी हम बताएंगे, वो कौन सा नुकसान होगा और कैसे पंजाब फिर से हिल गया। आप देखते रहिए Khabron Ke Piche को। यदि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल Khabron Ke Piche को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा, और यदि इस वीडियो को आप फेसबुक पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा। एक और अनुरोध कि यदि आप मुझसे कोई कहानी सुनना चाहते हैं, मुझे कोई कहानी बताना चाहते हैं, कोई भूल सुधार चाहते हैं या सीधे तौर पर संपर्क करना चाहते हैं तो आप हमें Gyaneshwar live at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं।
बस इसका ख्याल रखिएगा कि यदि कोई विशेष कहानी सुनाने बताने को कह रहे हैं तो उस कहानी मतलब वारदात की तारीख, साल, स्थान का आपको पता है तो हमें जरूर बताइए। हम उस कहानी को अपनी डायरी के पन्नों में तलाशने की कोशिश करेंगे। कहानी डायरी में नहीं मिली तो रिसर्च टीम को कहेंगे। मेल करते वक्त आप अपना नंबर भी लिखकर भेज सकते हैं। जरूरत होने पर हम आपसे संपर्क करेंगे। याद रखिए, केपीएस गिल की श्रृंखला जल्द खत्म होने वाली है। इसके बाद हम बिहार की कहानियों की शुरुआत करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए इजाजत। मिलते हैं कल रात ठीक 9 बजे। बहुत बहुत धन्यवाद।